तो भाई आज रिडल ने सही खेल खेल लिया रोमन रेंस के साथ में। वो ग्रुप में होता नहीं एक बंदा जो चूंटी काट के भाग जाता है, कुछ वैसा ही काम रिडल ने रोमन रेंस के साथ में किया है। और रोमन रेंस के अगले अपोनेंट ना ड्रू मैकेंटायर नहीं है। तो smackdown के साथ साथ और भी चीजों को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बस आप लोग वीडियो को लाइक कर दो, लास्ट तक जरूर देखना। और जो शो की स्टार्टिंग हमको smackdown की देखने को मिलती है वो RKBro के साथ है, ठीक है। रिडल और रैंडी ऑर्टन यहाँ पर आते हैं और इस तरीके से रैंडी ऑर्टन खुद, खुद इस बात को मानते हैं, RKBro खुद मानते हैं कि चलो वो मैच को हार गए, बट वो इस बात को भी कहते हैं कि जो ब्लड लाइन है ना उसके अंदर ये जो ऊसोस है उनको कुछ काम नहीं है, जो सारे शॉट्स है वो रोमन रेंस लेता है। तो आज जो है हम डिमांड करने आए हैं, हमको मैच चाहिए टाइटल यूनिफिकेशन का, क्योंकि हमको जो है ऊसोस के साथ में टाइटल यूनिफिकेशन वाला मैच करना है। अब ऐसा कहते कहते ही वो बुला रहे होते हैं रोमन रेंस को, लेकिन एंट्री होती है ब्लड लाइन की टी शर्ट पहने हुए रस्टी की। रस्टी मतलब सैमी ज़ेन। अभी वो रस्टी कैसे बन गया वो भी आपको पता चलेगा धीरे धीरे। तो सैमी ज़ेन यहाँ पर कहते हैं कि भाई रोमन रेंस को तुम ऐसे कैसे बुला सकते हो, तुमको क्या लगता है तुम बोलोगे और वो सामने निकल कर आ जाएगा। मतलब रोमन रेंस के तो बिल्कुल ऐसे ही बात कर रहे थे सैमी ज़ेन, जैसे कि हाँ भैया वो ही उनके नेता रोमन रेंस ही है, पूरी रोमन रेंस की वो साइड ले रहे थे। फिर यहाँ पर धीरे धीरे जो रिडल है वो छिलना शुरू करते हैं सैमी ज़ेन की, और वो कहते हैं तुम्हारे बाल में ये ये काफी रस्टी लग रहे हैं। उसके बाद रस्टी रस्टी के चैंट होते हैं। सैमी ज़ेन कहते हैं मेरा नाम रस्टी नहीं है। फिर वो बताते हैं कि कैसे उन्होंने रोमन रेंस के अगेंस्ट में जिसने आवाज उठाई थी ना शिंसुके नाकामुरा, उसको मैंने लास्ट वीक ठिकाने लगाया था। तो रिडल कहते हैं अच्छा, नहीं, रैंडी ऑर्टन कहते हैं अच्छा ऐसा है क्या, ब्लड लाइन के अंदर चल ऊसोस की तो हिम्मत है नहीं कुछ चीज कहने की, क्या तेरे अंदर वो हिम्मत है, तो क्यों ना तेरा और रिडल का मैच हो जाए और उसके बाद जो भी अगर रिडल इस मैच को जीत जाता है तो हमको जो है अपना टाइटल यूनिफिकेशन वाला मैच मिल जाएगा। अब सैमी ज़ेन छाती चौड़ी करके कहना तो चाह रहे होते हैं हाँ, लेकिन क्योंकि उनको पता है उनकी इतनी भी औकात नहीं है कि वो रोमन रेंस के डिसीजंस खुद ले लें, तो वो कहने में थोड़ा सा हिचकते हैं और कहते हैं कि ठीक है smackdown बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है, ये चीज अभी नहीं हो सकती। बट पीछे से निकल कर आते हैं एडम पियर्स और उन्होंने सैमी ज़ेन और रिडल के मैच को ऑफिशियल कर दिया, मतलब कि ये मैच अभी हमको शो के ऊपर देखने को मिलता है। हालांकि स्टिपुलेशन ऐसी कुछ यहाँ पर शायद थी नहीं कि अगर रिडल जीतेंगे तो, तो उनको जो यूनिफिकेशन वाला मैच मिल जाएगा, क्योंकि यूनिफिकेशन वाला मैच मांगने के लिए उनको ऊसोस रोमन रेंस यानी कि जो असली वाली ब्लड लाइन है उसके पास ही जाना पड़ेगा। हालांकि मैच में सैमी ज़ेन ने वही चीज यूज करी, even I think Michael Cole या फिर पैट मैकेफी किसी ने तो कहा था कि जो नया फिनिशर है सैमी ज़ेन का वो भागना है, क्योंकि वो भाग भाग के जो है मैच को जीत जाते हैं। आज भी उन्होंने काउंट आउट के सारे ऐसे रिडल को निपटाने की कोशिश तो करी, बट रैंडी ऑर्टन ने जाके ऐसे जोश जुनून जज्बा सब जगा दिया रिडल के अंदर में, और उन्होंने जो है आ, मतलब हेल्प कुछ नहीं करी, लेकिन रिडल जो है खुद ही रिंग में चले आते हैं टेन काउंट होने से पहले, और रिंग में जाकर उन्होंने अपना फिनिशर ब्रो डेरेक लगा दिया। बहुत टाइम के बाद ही देखने को मिला, बट अच्छी बात है रिडल अभी भी इस फिनिशर का यूज कर रहे हैं, वरना तो अभी तक हमको उनके फ्लोटिंग ब्रो और वही देखने को मिल रहे थे ना आर के ओ जो कि रैंडी ऑर्टन का है। तो आज जो इस तरीके से फिनिशर लगा के उनको विक्ट्री मिल जाती है। हालांकि अभी भी मैच का सेटलमेंट था नहीं और पीछे से रोमन रेंस से सारी कहानी देख रहे होते हैं कि ये क्या बकवास किए जा रहे हैं, क्यों शो के ऊपर आ रहे हैं, बट अभी कुछ और बड़ी चीज होने वाली बाकी थी, उसके बारे में बात करेंगे थोड़ी देर में। लेकिन इसके बाद हमको रोंडा राउजी का ओपन चैलेंज भी देखने को मिलता है, जो कि बड़ी खुश होती है smackdown विमेंस चैंपियनशिप जीतने के बाद वो कहते हैं देखो मैंने शार्लेट फ्लेयर के साथ वो कांड कर दिया है जो कि मुझे करना था, मेरे सामने कोई भी स्टेप अप कर सकता है, जिसको आना है वो आ जाओ। तो रकेल रोड्रिगुइज हमको देखने को मिलती है यहाँ पे, रकेल गोंजालेस जो कि उनका पहले वाला नाम था लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू को नाम में चेंज करने की आदत है, उनका एक्सेंट मुझे यहाँ पर काफी सही लग रहा था। और उन्होंने कहा कि ठीक है रोंडा राउजी तुम लेजेंड हो, लेकिन आज हिस्ट्री मैं क्रिएट करने वाले हूँ, जिसके बाद विमेंस चैंपियनशिप के लिए रकेल और रोंडा का मैच होता है। एंड ऑब्वियसली बात यह यहाँ पर क्या ही रोंडा राउजी हारती हुई, क्योंकि अभी भी जो है शार्लेट फ्लेयर के सामने उन्होंने चैंपियनशिप जीती हुई है, तो यहाँ पर उनका हारने का कोई सेंस बनता नहीं था। लेकिन मुझे ये अच्छा लगा डब्ल्यू डब्ल्यू ने जिस तरीके से इस मैच का फिनिश बुक किया, रकेल गोंजालेस इस मैच में हारी, लेकिन ऐसे रोंडा राउजी ने उनको टैप आउट नहीं करवाया, उनको पिन करके रोल करके उन्होंने पिन किया, जिसके बाद हमको जो इनके बीच में रिस्पेक्ट भी देखने को मिलती है, दोनों ही सुपरस्टार्स ने हाथ वगैरह मिलाया। और मेरे ख्याल से नेक्स्ट बड़ी चीज़ हो सकती है विमेंस डिवीजन के अंदर रकेल गोंजालेस। मैं ये वाला कॉमेंट कर रहा हूँ तो आप में से बहुत सारे लोग लिखोगे अब तो रकेल गोंजालेस रिलीज होने वाली है, but I think Raquel Rodriguez release होने वाली है, बट मुझे लग रहा है उनके अंदर पोटेंशियल है और शायद वो चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू भी देख रही है। बड़ा खतरनाक कांड कर दिया आज हैप्पी कॉर्बिन ने मैड कैप मॉस के साथ में। अब मैड कैप मॉस बता रहे होते कि कैसे ये कॉर्बिन के साथ रहने में उनकी कैसा दिमाग खराब हुआ है, कितना कितना पागल आदमी ये वो वगैरह वगैरह। पीछे से आकर स्टील चेयर से अटैक कर दिया कॉर्बिन ने, वो वहीं पर नहीं रुके, स्टील चेयर से उन्होंने अटैक किया, पाँच छह तो शॉट मारे बड़ी जोर जोर के, और पीछे मैट के मॉस कुछ पहनते नहीं है तो भाई वैसे ही ऐसे ऐसे खुली बॉडी पे तो और जोर जोर के वो चटक चटक लगते होंगे उनको, <laughs> मैं तो उसको इमेजिन भी नहीं कर सकता। फिर उसके बाद क्या होता है, वो जो ट्रॉफी है जो मैट कैप मॉस ने बैटल रॉयल के अंदर जीती थी उसको वो लेकर आते हैं, मैट कैप मॉस की गर्दन बीच में फंसाते हैं और उस ट्रॉफी को ही वो उसमें पटक के मार देते हैं। और वो इतना रियल लग रहा था, मतलब मेरे को ये भी समझ में नहीं आ रहा था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने उसको, ये मैट कैप मॉस और कॉर्बिन ने उसको एग्जीक्यूट कैसे किया कि वो लग भी जाए, खतरनाक भी दिखे जो कि दिख रहा था बहुत ज्यादा, और मैट कैप मॉस को कोई प्रॉब्लम भी ना हो, और हो भी गई हो तो क्या पता, मतलब क्योंकि हमने उसके बाद देखा उनको स्ट्रेचर से जो है नेक में ब्रेस लगा के लेके जाया जा रहा था, तो कॉर्बिन तो बड़े खुश थे इस बात से, लेकिन मैट कैप मॉस की उन्होंने हालत खराब कर दी। मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं ये वाला जो एंगल है ना वो बहुत जरूरी था, क्योंकि मॉस और कॉर्बिन की ऐसी राइवलरी ऐसे टुच्चू पुच्चू देख के क्या ही मजा आता है, लेकिन अब इसे जो है एक्सट्रीम जा चुकी है। अब जब मैट कैप मॉस आएंगे तो कुछ कड़ा की बदला तो वो लेंगे हैप्पी कॉर्बिन से, और वो देखने के लिए मैं एक्साइटेड हूँ। और ये एक ऐसी फ्यूड थी जिसमें मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं था, बट जिस तरीके से चीज़ें चल रही हैं I think अब इसमें इन्वेस्ट होना बनता है, क्योंकि कुछ काम डब्ल्यू डब्ल्यू इस वाली स्टोरी लाइन के ऊपर मतलब ऐसे कर रही है। इसके बाद हमको Sasha Banks and Naomi versus Shayna Baszler Natalya का मैच देखने को मिलता है, वो डिवीजन जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ काम नहीं करती, चैंपियनशिप सक्सेसफुली यहाँ पर रिटेन हो जाती है। कोफी वर्सेस बुच का मैच देखने को मिलता है, यहाँ पर भी डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ काम नहीं कर रही, इसलिए भी इसके बारे में ज्यादा कुछ बात करूंगा नहीं। कोफी किंगस्टन हार गए, बुच आज जीत गए। बुच जीतते भी हैं, मुझे आज smackdown के एपिसोड में पता चला, बुच को यहाँ पर विक्ट्री मिल गई और स्टोरी जो है काफी रद्दी जा रही है। लेकिन शो के मेन इवेंट के अंदर हमको वैसे तो एडवर्टाइज उसोस थे, लेकिन पूरी की पूरी ब्लड लाइन यानी कि रोमन रेंस, पीछे Paul Heyman and the Usos आते हैं, और रोमन रेंस यहाँ पर आकर कहते हैं कि पहले तो एक्नॉलेज भी वाला अपना जो <laughs> जो उनका फ्रेज है उसको बोलते हैं, कैच फ्रेज है, उसके बाद वो यहाँ पर कहते हैं कि जॉन सीना को हराया मैंने, उसके बाद हुज नेक्स्ट की बारी आई, हम मैंने हमेशा हरा हरा के सामने आके पूछा कि अब मेरे नेक्स्ट कौन है, मैंने ब्रॉक लेसनर को हराया, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैं तो टॉप ऑफ द माउंटेन पहुंच चुका हूं, मेरे सामने कोई क्लाइंब नहीं कर सकता, बस अब सब खत्म हो गया। लेकिन ऊसोस के सामने एक चैलेंज जरूर है और उसके बारे में हम लोग कुछ करते हैं। अब जैसे ही रोमन रेंस यहाँ पर ये बोलते हैं, RKBro का थीम सॉन्ग प्ले होता है और आपके जो रैंडी ओर्टन और रिडल हैं वो आ जाते हैं रिंग के अंदर। अब रिंग के अंदर वो आते हैं तो रैंडी ओर्टन सबसे पहले तो एक चीज बता रहे रोमन रेंस को कि भाई तू अपने आप को जितना बनता है ना जॉन सीना के सामने, तेरा कुछ भी लेवल नहीं है। टेन टाइम्स उन्होंने जो है जॉन सीना को ऊपर रख दिया रोमन रेंस से, और रोमन रेंस के चेहरे पर देख के लग रहा था कि किसी बंदे ने आकर, वैसे तो रोमन रेंस आपको पता प्रोमो में आजकल कितने बढ़िया हैं, लेकिन रैंडी ओर्टन की वो बात से शक्ल देखने वाली थी रोमन रेंस की, और पता लग रहा था कि कोई कोई बहुत ही ज्यादा ऐसे wwe के महारथी ने आके कुछ रोमन रेंस के सामने बोला है। वो मुझे एक्चुअल मूवमेंट काफी पसंद आया। उसके बाद यहाँ पर जो मैच है उसकी डिमांड होती है, क्योंकि उनको जो है मैच चाहिए होता है, रिडल और रैंडी ओर्टन शो के ऊपर आए इसीलिए थे। अब ऊसोस भी चुपते नहीं है, ऊसोस कहते हैं कि ठीक है आ, ऐसा है तो हम भी ब्लड लाइन के बंदे हैं, हमारी कोई ऐसे डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकता। रिडल और रैंडी ओर्टन का सिंपल एक कहना होता है कि हमारे पास अभी एक सेट ऑफ टाइटल है, हमारे पास टू सेट्स ऑफ टाइटल हो जाएंगे और उसके बाद हम दोनों चैंपियनशिप को यूनिफाई कर देंगे, वन सेट ऑफ टाइटल बन जाएगा। यानी ये बात क्लियरली रिडल और रैंडी ओर्टन ने बता दी है कि अगर वो अनडिस्प्यूटेड चैंपियन बन रहे हैं तो रोमन रेंस की तरह दो दो चैंपियनशिप कंधों पर लेकर वो नहीं जाने वाले, बल्कि वो चैंपियनशिप को यूनिफाई करके एक चैंपियनशिप लेकर आएंगे। यानी दो दो चैंपियनशिप नहीं होगी, एक एक, समझ रहे हो मैं क्या, प्रॉपर यूनिफिकेशन वाली चीज को यहाँ पर रैंडी ओर्टन बोल रहे थे। बट ऊसोस का सोचना अलग था, उन्होंने कहा हम जीत जाते हैं तो मेरे कंधे पर दो चैंपियनशिप, दूसरे वाले ऊसो के कंधे पर दो चैंपियनशिप, और यहाँ पे पहले से ही दो चैंपियनशिप है। और ऊसोस ने इस मैच के लिए जो है अग्री कर दिया है और ये मैच आपको नेक्स्ट वीक smackdown के एपिसोड में देखने को मिलेगा। मतलब wwe ने किसी प्रीमियम लाइव इवेंट का यहाँ पर वेट नहीं किया और नेक्स्ट वीक के smackdown पर ही आपको ये बड़ा मैच देखने को मिलेगा। अब जैसे ही रोमन रेंस अपने दोनों टाइटल को उठाते हैं, हवा में उछल के जो नी मारी है ना रैंडी ओर्टन रिडल ने रोमन रेंस के ऊपर, वो काफी मजेदार लगी देखने में। और मारते भैया दोनों चुपचाप वहां से सरक ले, उनको पता था यहाँ पर थ्री ऑन टू वाली सिचुएशन हो जाएगी, वैसे फोर ऑन टू अगर पॉल हेमन को भी काउंट किया जाए, अगर उनकी स्ट्रेटेजी को काउंट किया जाए। और रोमन रेंस के चेहरे देखने लायक होते हैं भैया, बंदा उनके साथ जो चुटकी ले गया और उसके बाद वहां से चले जाते हैं। तो ये मस्त आएगा अगले smackdown के एपिसोड में मजा, जब यूनिफिकेशन वाला मैच होगा। ओवरऑल smackdown का एपिसोड सही था, मुझे मतलब ये काफी सही लगा, आ, अच्छा लगा, मतलब जैसे बाकी हफ्ते होते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ और बड़ी अपडेट्स आपको बताने के लिए, देखो clash at the castle WWE का जो प्रीमियम लाइव इवेंट होने वाला है कार्डिफ के अंदर, यूके के अंदर, उसके लिए ये पोस्टर आप लोग देख सकते हो। भाई साहब क्या बनाया है wwe ने, ड्रू मैकेंटायर है यहाँ पर, जो कि आपको पता है यूके के अराउंड उनके कितनी उनके बारे में बातें हो रही हैं। और यहाँ पर वो जो स्वॉर्ड है उनकी, उसमें Becky Lynch, Edge, Cody Rhodes, Bianca Belair और सेथ रॉलिंस है, और पीछे रोमन रेंस भी जो है रूम रिंग के अंदर अपने सुपरमैन पंच की तैयारी में है। और ये काफी बढ़िया लग रहा है, clash at the castle theme भी अच्छी लग रही है। शुरुआत में मुझे लोगो देख के थोड़ा लग रहा था कि इसका कलर कॉम्बिनेशन सही नहीं है, बट किसी ने मुझे बताया कि हाँ इसका क्या रिलेशन है, तो एक्चुअल में wwe ने यहाँ पर अच्छा काम किया है, ठीक है। तो clash of the clash at the castle, I think इसके लिए इतने बड़े स्टेडियम के अंदर भाई साहब मजा यहाँ पर काफी ज्यादा आने वाला है, ठीक है। अब रोमन रेंस के नेक्स्ट ओपोनेंट की बात करते हैं तो Drew McIntyre RK Bro का मैच द ब्लड लाइन से था, हमको पता चल गया था कि ठीक है सिक्स मैन टैग टीम मैच होगा, उसके बाद रोमन रेंस एंड मैकेंटायर की फ्यूड होगी। लेकिन guys according to Dave Meltzer WWE इस समय ड्रू मैकेंटायर का नेक्स्ट चैलेंजर नहीं दे, मतलब रोमन रेंस का नेक्स्ट चैलेंजर ड्रू मैकेंटायर को देख ही नहीं रही है, बल्कि डब्ल्यू डब्ल्यू का इस समय प्लान है कार्डिफ के अंदर, यही क्लैश एट द कासल के अंदर Roman Reigns and Drew McIntyre का मैच करवाने का स्टेडियम के अंदर। तो हेल इन अ सेल के अंदर तो रोमन रेंस वैसे भी कंपीट नहीं करने वाले, लेकिन उसके बाद जो मनी इन द बैंक है, क्योंकि वो भी एक बहुत बड़ा एलिजेंट स्टेडियम के अंदर वो होने वाला है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू को एक बड़ा अपोनेंट चाहिए, बट वो ड्रू मैकेंटायर नहीं है, तो शायद डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पर कुछ दूसरे ऑप्शन कंसिडर कर सकती है, लाइक बॉबी लैशली, खुद रैंडी ओटन वो हो सकते हैं, इवन थोड़ी बहुत पॉसिबिलिटी निकाले तो मे बी ब्रॉक लेसनर, मतलब ये तो खैर कुछ बोलना ज़्यादा ही हो जाएगा, बट आज जिस तरीके से उन्होंने ब्रॉक लेसनर और जॉन सीना को मेंशन किया, क्या इसका कुछ लिंक है? ज़्यादा दिमाग वैसे दौड़ाना नहीं चाहिए, लेकिन हाँ मैंने आपको बताया नहीं था कि मनी इन द बैंक के अराउंड जॉन सीना आएंगे, तो फिर क्या उससे सेंस बनता। मैं यही नहीं कह रहा कि Roman Reigns John Cena, Roman Reigns और ब्रॉक लेसनर का मैच है, बट मैं ये ऑप्शंस देख रहा हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू क्या जा सकती है। बॉबी लेस्ली, रैंडी ओटन, ये कुछ नाम है। Shinsuke Nakamura already Sami Zayn से हार गए, तो शायद उनका पत्ता इस वजह से कट चुका है रोमन रेंस के अपोनेंट बनने के लिए, बट हाँ देखते हैं अब क्या सीन बनता है आगे। लेकिन ड्रू मैकेंटायर और रोमन रेंस का मेगा मैच डब्ल्यू डब्ल्यू प्लान करने का सोचे तो ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं तक, कितनी अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.